Hello friends, welcome to smart Naukri channel. दोस्तों, आज हम इस वीडियो में आपसे चर्चा करने वाले हैं स्पाइसेस के नाम के बारे में। जी हाँ दोस्तों, ग्रुप सी में जिसका भी सेंटर है, जी हाँ दोस्तों, ग्रुप सी वाले जितने भी स्टूडेंट हैं जिनका सेंटर आसनसोल और हावड़ा के बीच में है या उनके दो आसपास में जगह पर है, उन सभी के लिए वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है, क्योंकि आसनसोल वाले और हावड़ा वाले आप लोगों को कौन से मसाले पूछे जाएंगे, क्योंकि आपको पता है कि हर स्टेट में, जैसे कि वेस्ट बंगाल अभी जो आपका होने वाला है यहाँ पर, और दिल्ली में जो हुआ, चाहे कपूरथला हुआ, तो हर जगह जो है मसालों के नामों में डिफरेंस था। डिफरेंस ये था दोस्तों कि जो स्टेट में आपका जो है ट्रेड टेस्ट चलता है उसी स्टेट से संबंधित जो है मसाले, उसी स्टेट से संबंधित जो है वहाँ की जानकारियाँ, सब्जियाँ जो है पूछी जाती है। तो अभी आपका पश्चिम बंगाल यानी वेस्ट बंगाल में आपका है सेंटर, चाहे वो ग्रुप सी वाले जितने भी स्टूडेंट्स हैं, तो वहाँ पे चाहे आसनसोल हो चाहे हावड़ा, वो एक ही स्टेट में आता है यानी वेस्ट बंगाल में। तो वेस्ट बंगाल में कौन-कौन सी चीज़ें फेमस है, कौन-कौन सी चीज़ें जो है डिशेस बनाई जाती हैं और वहाँ पे इस्तेमाल होने वाले मसाले जो हैं उनकी एक अलग लिस्ट है। जी हाँ दोस्तों, हमारे ही चैनल पर आपने जो है अस्सी प्रकार के पूरे मसाले ऑलरेडी आपने पढ़ा है, काफ़ी वीडियो वो हमारा वायरल भी हुआ है। तो उस वीडियो को आपने कितनी बार जो देखा तो उसमें मैंने सभी अस्सी प्रकार के मसाले बताए। बट इस वीडियो में आपको मैं बताने वाला हूँ वो मसाले जो सिर्फ पश्चिम बंगाल में ज़्यादा मोस्टली यूज़ होते हैं, यानी कि अगर आप इन चीज़ों को अगर स्पेशली जो है एक अलग से नोट बना के पढ़ते हैं तो आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है। तब आपको अस्सी के अस्सी याद रखने की कोई ज़रूरत नहीं पड़ेगी, क्योंकि जो चीज़ें इंपॉर्टेंट होती हैं उसे हम ज़्यादातर हाईलाइट करके रखते हैं। तो इसलिए दोस्तों हमने इस वीडियो को बनाया ताकि आपको आसानी हो, आपके पास ज़्यादा समय बचा नहीं दोस्तों, क्योंकि आपका स्टार्ट हो चुका है। तो इसलिए अब कैसे आपको याद करना है वो भी हम इस वीडियो में बताने वाले हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं सबसे पहले वीडियो को। उससे पहले दोस्तों, अगर अभी तक आपने Smart Naukri चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो Smart Naukri चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि Smart Naukri चैनल पर आपको लेटेस्ट अपडेट हमेशा सबसे आगे मिलती है। साथ ही दोस्तों RPF ancillary constable का जो ट्रेड टेस्ट चल रहा है उसका जितना भी एक्सपीरियंस वीडियो हम आपको Smart Naukri चैनल पे अपलोड करने वाले हैं, तो इस चैनल के साथ बने रहिएगा दोस्तों। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला देख लीजिए हींग। जी हाँ दोस्तों, हींग के बारे में जो है आपको नॉलेज होना चाहिए। देखिए कैसा दिखता है खड़ा और कैसा दिखता है पिसा। तो ये है हींग जो आपको जो है पश्चिम बंगाल में पूछा जा सकता है, क्योंकि वहाँ पर बहुत इस्तेमाल किया जाता है हींग का। तो आपको हींग कैसा दिखता है, खड़ा हो और चाहे पिसा हुआ हो, क्योंकि आपको वहाँ पे सिर्फ टच करने को दिया जाएगा और देखने को, उसको सूंघने या टेस्ट करने की जीभ पे लगा के आपको कोई भी ऐसा कुछ मिलने वाला क्लू नहीं है। नंबर दो पे आ जाते हैं हम यहाँ पे काली इलायची, बड़ी इलायची। जी हाँ दोस्तों, इलायची में लोग काफ़ी कंफ्यूज होते हैं, क्योंकि काली इलायची जो होती है एक बड़ी होती है और एक छोटी होती है, यानी तो आप देख लीजिए यहाँ पे दोनों प्रकार की जो दी गई है, काली इलायची, बड़ी इलायची जो, तो आपको जो है कैसे दिखती है वो देख लीजिए ध्यान से, क्योंकि आपको जो है वहाँ पर भी इसी प्रकार जो है एक प्लेट में रखा गया होगा और या बकेट में, जैसा भी वो रखे हैं आपको सर्व करें प्लेट में, तो आपको क्या है उसको पहचान लेना है देखते ही। आप काफ़ी चीज़ें ऐसी हैं जो काली मिर्च से जो है मैच खाती हैं, लेकिन आप देख लीजिए कैसे बारीकी से इसमें क्या डिफरेंस है, काली इलायची बड़ी इलायची कैसे दिखती है।
अब आ जाते हैं अजवाइन। जी हाँ दोस्तों, अजवाइन के बारे में आपने नाम तो बहुत सुना होगा, लेकिन देख लीजिए दिखता कैसे है। ये सौंफ की तरह होता है दोस्तों, इसलिए कंफ्यूज मत हो जाइएगा। सौंफ और अजवाइन में काफ़ी डिफरेंस है और वो डिफरेंस है वो आपको पता है कि वो मसाला है और सौंफ जो है हम नॉर्मली खाते हैं माउथ फ्रेशनर के लिए। तो ये दोनों ही डिफरेंस है। तो जो ऐसे दिखते हैं एक जैसे, लेकिन दोनों के काम अलग अलग हैं, इसलिए आपको पहचान होनी चाहिए। ये थोड़ा मोटा होता है दोस्तों अजवाइन, और जो सौंफ होता है थोड़ा पतला होता है। तो ये डिफरेंस है दोनों के बीच में। तो इस वीडियो को जो डिफरेंस है उसको आप अच्छे से बारीकी से खुद से एग्जामिन करिए कि हाँ ये जो है इसमें डिफरेंस है। अब आ जाते हैं जावित्री। जी हाँ दोस्तों, जावित्री के बारे में आपने देखा होगा, काफ़ी जो है फेमस है ये भी, क्योंकि ये सबसे अलग है। इसका रूप, रंग, कलर जो है ये डिफरेंट है। वो जो मसाले आपने देखे होंगे नॉर्मली उन मसालों में थोड़ा बहुत सिमिलैरिटीज़ होती है, बट ये ऐसा लगता ही नहीं कि ये कोई मसाला है, यानी कि कोई स्पाइसेस है, क्योंकि ये फूल की तरह होता है। ये बहुत सुंदर दिखने में लगता है। देखिए इसका कलर भी कितना डार्क है और एचडी कलर में जैसे दिखता है, उभर के आता है ये। तो ये है जावित्री, जिसका इस्तेमाल किया जाता है मसालों में, जो पश्चिम बंगाल में काफ़ी फेमस है। अब बात करते हैं सोंठ। सोंठ आप सभी को पता होगा, जिन जो स्टूडेंट्स जो हैं चाय पीते हैं, जो काफ़ी चाय के शौकीन होते हैं, उनको पता होगा कि कभी-कभी सौंठ का इस्तेमाल जो है चाय में किया जाता है, कड़क चाय बनाने के लिए। कभी-कभी गुलगुले बनाए जाते हैं, उसमें भी सौंठ का इस्तेमाल किया जाता है। तो ये सौंफ जो है काफ़ी जगह यूज़ की जाती है सौंठ। तो ये है कैसा दिखता है, देखिए एकदम अदरक के जैसा होता है हूबहू, बस ये सूखा हुआ होता है और अदरक आपका जो है गीला होता है। तो ये थोड़ा इसमें सफ़ेद सफ़ेद पाउडर भी हाथ में लगता है, इसको आप जब हाथ में यूज़ पकड़ेंगे तो ये एकदम सूखा हुआ रहेगा और शेप आपको लगभग अदरक के जैसा ही दिखाई देता है। अब जाते हैं अरारोट का पाउडर। जी हाँ दोस्तों, पाउडर में आपको डिफरेंस ये होता है कि ये कैसा पाउडर है, नमक है, आप जो बेकिंग सोडा भी कह सकते हैं, धोने का सोडा भी कह सकते हैं। तो ये कई किस्म की चीज़ें हैं जो एक जैसे दिखती हैं और जिसमें काफ़ी कन्फ्यूज़न पैदा होता है। अगर आप नारियल के बुरादे को भी अच्छी तरह से पीस कर जो है रख दें तो उसको पहचानने में भी काफ़ी दिक्कत हो जाती है कि वो अरारोट का पाउडर है या फिर नारियल का। तो ये चीज़ें आपको देखनी होगी। अगर मैं तो आपसे कहूँगा कि अगर आप कोई शॉप में जाके इस चीज़ को एक्चुअली पिक्चर से ज़्यादा अगर आप फील कर लें तो वो आपके लिए ज़्यादा बेहतर होगा और मुनासिब भी होगा दोस्तों, क्योंकि पिक्चर्स में हम आपको बता तो सकते हैं लेकिन उसको टच नहीं करा सकते, आपको फील नहीं करा सकते। तो इसलिए ये आप जाइए एक बार दुकान पे और उनसे कहिए कि मुझे अरारोट का पाउडर दिखाइए, तो दिखा देंगे आपको। अब आते हैं अमचूर खटाई। खटाई के बारे में तो कोई नहीं जानता, उसको बस सुखा के जो है पीसा जाता है मिक्सर में, उसके बाद जो है उसका ये पाउडर बनाया जाता है। ये ऐसी चीज़ है कि अगर आप इसको हाथ में अगर लेते अगर टेस्ट करने की इजाज़त देते तो आपको आसानी से पता चल जाता है, क्योंकि इसका खट्टा जो, जो टेस्ट है वो सबसे डिफरेंट होता है। और मसाला जो है ये खटाई का इस्तेमाल बहुत जगह किया जाता है, कहीं जो है सालन सालन वगैरह, मटन वगैरह जो है यूज़ करते हैं लोग, काफ़ी तरीके से यूज़ करते हैं, दाल चावल में भी यूज़ करते हैं। तो जिसको जैसी अपने स्वाद के हिसाब से जो है इसका इस्तेमाल किया जाता है।
अब आ जाते हैं खसखस। खसखस का नाम काफ़ी लोगों ने सुना है। ये खसखस ऐसे है दोस्तों कि ये देख लीजिए कैसे दाना दाना जैसा होता है, बहुत खसखस, मतलब इस पर आप हाथ रखेंगे तो अपना हाथ जो है फिसल जाएगा, तो इसलिए इसका नाम भी खसखस जैसा है। और ये बहुत ही जो है बोलते हैं चंचल होता है, मतलब बहुत छोटे छोटे दाने इसमें होते हैं। अगर आप ज़मीन पे गिर जाए तो आपको इसको समेटना मुश्किल हो जाता है क्योंकि बहुत जल्दी बिखर जाते हैं। मोती की तरह छोटे छोटे होते हैं, देख लीजिए आप कैसे दिख रहे हैं। लाल मिर्च पाउडर के बारे में दोस्तों किसी को बताने की ज़रूरत नहीं है, अगर आप इसे सूंघ लेते हैं तो आपको पता चल जाएगा, लेकिन अगर उसको हाथ से टच भी करते तो भी आप जान सकते हैं। तो लाल मिर्च की पाउडर के बताने में आपको कोई ज़रूरत नहीं होगी दोस्तों, क्योंकि आप जो इसकी पहचान बहुत अच्छी तरीके से जानते होंगे। इसका इस्तेमाल बहुत किया जाता है क्योंकि मीट मसाले जो है पश्चिम बंगाल का फेवरेट डिशेज़ में आते हैं। फ़ीस तो आपको पता ही होगा, तो वहाँ पे तो आपका ईजिली पता है कि बिना मिर्च के तो कोई फ़िश तैयार हो ही नहीं सकती। अब आ जाते हैं एक और मिर्च है दोस्तों, कन्फ्यूज़न जो क्रिएट करता है मैं वही चीज़ें आपको बताता हूँ दोस्तों। आपने अभी देखा कि लाल मिर्च थी और ये है कश्मीरी लाल मिर्च। दोनों में डिफरेंस क्या है? दोनों में कलर में डिफरेंस होता है दोस्तों। जो इसका कलर होता है ज़्यादा डार्क होता है, ज़्यादा जो है प्योर होता है, प्योरिटी जिसे हम कहते हैं, तो कश्मीरी लाल मिर्च में ज़्यादा पाई जाती है। तो यही डिफरेंस है। अगर आप इसे शॉप में ही देखें तो आपको बेहतर होगा, लेकिन आप एक तरह से अगर एग्जामिन करते हैं, अगर देख के पढ़ के, तो आप इस चीज़ को देखिएगा ध्यान से कि अगर दोनों ही चीज़ सामने रखी हो तो आपको पहचानने में बस यही चीज़ होगी, जो डार्क होता है जो ज़्यादा, तो वही आपका कश्मीरी लाल मिर्च होता है। इसका नाम दोस्तों सफ़ेद मिर्च है या दखनी मिर्च कहा जाता है। देख लीजिए किस प्रकार दिखाई देता है पीसने के बाद, और जब ये होता है छोटे मटर मटर के दाने जैसे दिखाई देता है। ये मसाला बहुत यूज़ होता है दोस्तों वेस्ट बंगाल में। चक्रफूल दोस्तों हमेशा हर मसालों में यूज़ किया जाता है क्योंकि चक्रफूल का काम ही है। तो ये काफ़ी यूनिक भी है और आप इसे आसानी से पहचान भी सकते हैं क्योंकि इस, इसका जो शेप है इसका नाम में ही दिया हुआ है चक्र जैसा। आ जाते हैं गरम मसाला। जी हाँ दोस्तों, इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि गरम मसाला पैसे पहचानना है। गरम मसाला आपको पता है सभी मसालों का जो मिक्सचर होता है उसे गरम मसाला कहते हैं। काफ़ी आपने अगर मीट मसाला बनाया होगा तो आप गरम मसाला करके जो है शॉप वाले से कहते हैं कि मुझे गरम मसाला दे दीजिए, तो वो गरम मसाला का एक पैकेट दे देता है। तो गरम मसाला क्या होता है, कई जो मसाले होते हैं उसको मिक्स करके बनाया जाता है मोस्टली। तो ये होते हैं आपके गरम मसाला जिसमें सभी चीज़ों का मिश्रण होता है और उसका जो टेस्ट होता है वो डिफरेंट होता है और साथ ही इसकी महक भी बहुत अलग आती है। तो अगर आप जो है अच्छी तरीके से इसको अगर हाथ में लेते हैं तो इसको देखिएगा, इसमें कई चीज़ें जो है मिक्स होगी। जी हाँ, आपको एक जो नॉर्मल आप कहते हैं ना वो नहीं देगा, इसमें काफ़ी चीज़ें मिक्स करके बनाई जाती हैं। इसमें धनिया पाउडर, मिर्च पाउडर, बाकी के जितने मसाले और हैं उनको पीस कर जो है इसमें मिक्स किया जाता है। तो इनको सबको पीस करके मिक्स करके जो है गरम मसाला तैयार होता है। तो यहाँ पे आपको मिक्सचर से मालूम पड़ जाएगा, कलर से मालूम पड़ जाएगा कि ये गरम मसाला है। और ये है सबसे हमारा ख़ास टॉपिक पे था किचन किंग मसाला। जी हाँ दोस्तों, किचन किंग मसाला मैंने आपको इसलिए बताया क्योंकि बिना जो है कोई भी फूड हो, कोई भी फ़िश हो, कोई भी मटन हो, जो भी आप नॉन वेज यूज़ करते हैं, खाना बनाते हैं, चाहे अंडा करी हो, ये सब चीज़ों में चाहे आपको किचन किंग मसाला लगता ही है, क्योंकि ये किचन का राजा होता है दोस्तों, गरम मसाले जैसा ही होता है इसका काम। ये काफ़ी जो है यूज़ किया जाता है, तो इसका कलर से ही आप इसको पहचान सकते हैं, या फिर आप इसे सूंघ कर, लेकिन आपको सूंघने की वहाँ पे इजाज़त नहीं है, इसलिए आपको क्या करना है, इसको कलर से ही पहचानना है। इसको हाथ में लीजिए, थोड़ा टोइए, मतलब टच कीजिए, फील कीजिए, उसके बाद ही जो आप इसका आंसर दे सकते हैं। और दोस्तों इन सभी को जो आप मसाले देख रहे हैं, अगर आपको एक बेहतर चीज़ मैं आपको बता दूं कि अगर आप शॉप पे जाते हैं, जी हाँ, कोई भी एक मसाले के जो शॉप हो आपके आसपास में, वो आप वहाँ जाइए और सभी मसाले जितने भी मैंने आपको बताया है, और दोस्तों ये सब शॉर्ट लिस्टेड है और काफ़ी जो है पता करने के बाद जो है हमने आपको बताया है कि ये सब सारी चीज़ें जो हैं ज़्यादातर यूज़ किए जाते हैं मसाले, क्योंकि सभी 80 के 80 मसाले आपसे नहीं पूछा जाएगा, आपके पास टाइम कम होता है, एक मिनट के लिए कौन से मसाले चूज़ किए जाएंगे, इसलिए हमने जो है अपना कलेक्शन दिया। ये आपके लिए इंपॉर्टेंस है कि यही सब क्वेश्चन जो है आपको पूछे जाएंगे। ग्रुप सी वाले जितने भी आसनसोल वाले और हावड़ा वाले हैं वो इस बात को नोट कर लीजिए, क्योंकि आपको जो है अच्छी तरीके से अपनी तैयारी में लगना है, क्योंकि ट्रेड टेस्ट में काफ़ी स्टूडेंट जो है फेल हो रहे हैं, वहाँ पे सिर्फ 10 से 12 लोग ही पास हो रहे हैं दोस्तों। माना कि ग्रुप सी में जो है वैकेंसी ज़्यादा है, पोस्ट ज़्यादा है, बट यहाँ पे भी जो है ज़्यादा से ज़्यादा 15 लोगों से ज़्यादा एक दिन में पास नहीं करने वाले हैं। तो चलिए दोस्तों, मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में एक नई जानकारी, एक नई अपडेट के साथ। अगर वीडियो अच्छा लगा तो इस वीडियो को लाइक करना ना भूलें। साथ ही दोस्तों, अगर अभी आपने स्मार्ट न्यूज़ चैनल पे पहली बार विजिट किया है तो चैनल स्मार्ट न्यूज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि स्मार्ट न्यूज़ चैनल पर आपको लेटेस्ट अपडेट हमेशा समय पर मिलती रहती है। थैंक यू सो मच दोस्तों।